दोस्तों, आज मैं बताने जा रहा हूँ प्रयाग में जो kumbh mela चल रहा है, वहाँ पे जो साधु लोग आते हैं उनका श्रृंगार कैसे होता है, यह देखकर आप दंग रह जाएंगे। हाँ दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे इस छोटे से चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल वाले घंटे को दबा दें। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं और बताते हैं। प्रथम शाही स्नान के साथ प्रयागराज में kumbh mela प्रारंभ हो चुका है। कुंभ मेले का देशी और विदेशी मेहमानों को बेसब्री से इंतजार होता है। यहाँ आने वाला हर व्यक्ति कुंभ के रंग में रंग रंग रंगा नजर आता है। जहाँ एक और कुंभ मेले में आयोजित होने वाले सांस्कृतिक कार्यक्रम यहाँ आने वाले देशी और विदेशी सैलानियों के आकर्षण का केंद्र होते हैं, वहीं साधुओं का विशेष श्रृंगार भी लोगों को का कौतूहल का विषय होता है। कुंभ मेले में आने वाले साधु अलग अलग प्रकार का श्रृंगार कर कुंभ में आने वाले श्रद्धालुओं का मन मोह लेते हैं। जिस शाही ठाट से वे कुंभ मेले में आते हैं वो नज़ारा देखते ही बनता है। शास्त्रों के अनुसार बारह कुंभ होते हैं, जिनमें से चार कुंभ पृथ्वी पर मानवों के लिए होते हैं और आठ कुंभ का आयोजन देवलोक में किया जाता है। इसी कारण व्यक्ति इन आठ कुंभ के आयोजन में हिस्सा नहीं ले सकता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार कुंभ में स्नान करने से व्यक्ति के पाप नष्ट हो जाते हैं और उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। मृत्यु के पश्चात व्यक्ति को जन्म मरण के बंधन से छुटकारा मिलता है और वह देवलोक को गमन कर, करता है। शास्त्रों के अनुसार जब देव और दानवों में अमृत कलश कलश के लिए युद्ध होता हुआ तो अमृत की पहली बूंद प्रयाग में गिरी, दूसरी बूंद हरिद्वार में, तीसरी बूंद उज्जैन में और चौथी बूंद अमृत की बूंद नासिक में जाकर गिरी। इसी कारण इन चार जगहों पर प्रत्येक वर्ष बारह वर्ष बाद कुंभ का आयोजन किया जाता है। कुंभ की गणना एक विशेष विधि से होती है। आपको बता दें कि गुरु एक राशि में लगभग एक वर्ष तक रहता है और बारह राशियों में भ्रमण करने वाले बारह वर्ष की अवधि लगती है। इसी कारण प्रत्येक बारह साल बाद एक स्थान पर कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है। हर एक सौ चौवालीस वर्ष बाद महाकुंभ का आयोजन होता है, क्योंकि देवताओं का बारहवां वर्ष पृथ्वी लोक के एक सौ चौवालीस चौवालीस वर्ष के बाद आता है। तो दोस्तों, कुंभ के बारे में और इन साधुओं के बारे में क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर दें। नमस्कार।